नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel high education zone में। और दोस्तों आज आपके लेकर आए हरियाणा जीके के बिल्कुल टॉप लेवल के प्रश्न दो, जो एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो पढ़ते हैं आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। कुक्कट रोग जांच प्रयोगशाला स्थित दोस्तों, कुक्कट रोग जांच प्रयोगशाला स्थित है तो कहां पर ये? राइट ऑप्शन सी थानेसर में दोस्तों। कहां पर ये? थानेसर में, कुरुक्षेत्र के थानेसर में स्थित है कुक्कट रोग जांच प्रयोगशाला। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस सरोवर को अब्दुल फजल ने, किसने दोस्तों? अब्दुल फजल ने लघु रूप महासागर कहा दोस्तों। तो किसको कहा है? राइट ऑप्शन बी ब्रह्म सरोवर दोस्तों। ब्रह्म सरोवर को अब्दुल फजल ने लघु रूप महासागर कहा है। है कहां पर ये? कुरुक्षेत्र में दोस्तों। कहां पर ये? कुरुक्षेत्र में। नेक्स्ट है, कौन सी नदी को, राज्य की कौन सी नदी सर्प की चाल से चलती है दोस्तों, यानी कि सांप की तरह चलती है। राज्य की कौन सी नदी सर्प की चाल से चलती है? तो कौन सी नदी है दोस्तों? राइट ऑप्शन सी यमुना नदी दोस्तों। कौन सी? यमुना नदी सर्प की तरह चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहतक में कुल दरवाजों की संख्या दोस्तों, रोहतक में कुल दरवाजों की संख्या कितनी है? तो राइट ऑप्शन डी बासठ, सिक्सटी टू दोस्तों। रोहतक में कुल दरवाजों की संख्या कितनी है? सिक्सटी टू। और रोहतक का प्राचीन नाम क्या था? रोहितास। क्या दोस्तों? रोहतक का प्राचीन नाम क्या है? रोहितास। क्षेत्रफल कितना रोहतक का? सत्रह सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है रोहतक जिले का। रोहतक जिले को दोस्तों, रोहतक जिले को शुगर सिटी यानी रोहतक और पलवल को, रोहतक व पलवल को sugar city, education city Rohtak व सोनीपत को। अच्छा रोहतक में दोस्तों लाल मस्जिद है, शीशे वाली मस्जिद है, दीनी मस्जिद है। विश्वविद्यालय कौन सा? बाबा मस्तनाथ विश्वविद्यालय। गुरुद्वारा दोस्तों रोहतक में कौन सा गुरुद्वारा है? बंगला साहिब गुरुद्वारा, मंजी साहिब गुरुद्वारा, गौ कर्ण का तालाब और तिलियार झील दोस्तों, ये सभी रोहतक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में कुल डाकघरों की संख्या क्या है दोस्तों? राज्य में कुल डाकघरों की संख्या कितनी है? तो राइट ऑप्शन बी छब्बीस सौ उनासी दोस्तों। कितनी है? राज्य में कुल डाकघरों की संख्या कितनी है? छब्बीस सौ नवासी। नेक्स्ट है, श्री कृष्ण के रथ का नाम था दोस्तों, श्री कृष्ण के रथ का नाम था तो राइट ऑप्शन बी गरुड़ ध्वज दोस्तों। क्या था? गरुड़ ध्वज श्री कृष्ण के रथ का नाम था। नेक्स्ट है, अटल किसान मजदूर कैंटीन योजना कब शुरू हुई दोस्तों? एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ये एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। अटल किसान मजदूर कैंटीन योजना कब शुरू हुई थी? तो राइट ऑप्शन डी 25 दिसंबर 2019 को दोस्तों। कब हुई? 25 दिसंबर 2019 को शुरू हुई थी अटल किसान मजदूर कैंटीन योजना। नेक्स्ट है, हरियाणा परिवार पहचान पत्र योजना कब शुरू हुई दोस्तों? हरियाणा परिवार पहचान पत्र योजना कब शुरू हुई? 4 अगस्त 2020 को। एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये भी। हरियाणा परिवार पहचान पत्र योजना 4 अगस्त 2020 को शुरू हुई थी। कहां से शुरू हुई? पंचकुला से। कहां से दोस्तों? पंचकुला से। 4 अगस्त 2020 को हरियाणा परिवार पहचान पत्र योजना शुरू हुई थी। नेक्स्ट है, हरियाणा का प्रथम खेल विश्वविद्यालय दोस्तों, हरियाणा का प्रथम खेल विश्वविद्यालय कौन सा है? तो राइट ऑप्शन सी राय सोनीपत दोस्तों। कौन सा? राय सोनीपत। और सोनीपत को दोस्तों प्राचीन नाम क्या है? सोनप्रस्थ, यानी गोल्डन सिटी के नाम से भी जाना जाता सोनीपत को। क्या दोस्तों? गोल्डन सिटी के नाम से भी जाना जाता। एटलस साइकिल कारखाना दोस्तों, एटलस का, एटलस साइकिल कारखाने की प्रथम स्थापना यानी कि पहला कारखाना उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापित किया गया था। किसने किया? जानकीदास कपूर ने। और सोनीपत जिला खुम्बी फसल के उत्पादन में देश भर में प्रथम स्थान है। और हरियाणा के गांधी के उपनाम से मशहूर मूलचंद जैन गोहाना सोनीपत से संबंध रखते हैं। और सोनीपत जिले के हसनपुर गांव में देश की प्रथम अति आधुनिक आंगनबाड़ी स्थापित की गई है दोस्तों। इतने क्वेश्चन दोस्तों सोनीपत जिले से बन जाते हैं। नेक्स्ट है, राज्य में प्रथम पर्यावरण न्यायालय की स्थापना की गई दोस्तों। राज्य में प्रथम पर्यावरण न्यायालय की स्थापना की गई तो कहां पर की गई? राइट ऑप्शन डी फरीदाबाद में। कहां पर दोस्तों? फरीदाबाद में। और फरीदाबाद दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला फरीदाबाद। स्थापना कब हुई थी फरीदाबाद की? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनासी में दोस्तों, उनासी में। कब हुई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनासी में इसकी स्थापना हुई थी। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है और फरीदाबाद के तिगांव गांव को अमर शहीदों का गांव कहा जाता है। बड़खल झील है दोस्तों फरीदाबाद में। निर्माण कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस में। बड़खल झील का निर्माण कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस। पीछे आपका जो एस्टेट, एस्टेट का एग्जाम होता उसमें पूछा जा चुका दोस्तों। बड़खल झील का निर्माण कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस में। कहां पर ये? फरीदाबाद में। अच्छा, धौज झील है दोस्तों फरीदाबाद में, म्यूर झील है, धौज झील और म्यूर झील ये फरीदाबाद में स्थित है। और 24 अप्रैल 2017 को बल्लभगढ़ का नाम बदलकर बलरामगढ़ कर दिया गया था। नाहर सिंह स्टेडियम ये कहां पर है दोस्तों? ये भी फरीदाबाद में। और राज्य में प्रथम पैरा ओलंपिक भवन की स्थापना की गई, ये भी फरीदाबाद में। और राज्य का प्रथम कैशलेस मेला सूरजकुंड क्राफ्ट मेला दोस्तों, क्या है? राज्य का प्रथम कैशलेस मेला कौन सा है? सूरजकुंड क्राफ्ट मेला। ये कहां पर है? फरीदाबाद में। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो एक बार लाइक जरूर कर ले दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। राज्य में परिवहन का प्रथम राष्ट्रीयकरण दोस्तों, राज्य में परिवहन का प्रथम राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया दोस्तों। राज्य में परिवहन का प्रथम राष्ट्रीयकरण कब किया गया? उन्नीस सौ बहत्तर में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारुति की प्रथम कार बिक्री कब हुई दोस्तों? मारुति की प्रथम कार बिक्री कब हुई? तो कब हुई? राइट ऑप्शन सी चौदह दिसंबर, सॉरी तो मारुति की प्रथम कार बिक्री 14 दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी को हुई दोस्तों। 14 दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी को हुई थी मारुति की प्रथम कार बिक्री। तो दोस्तों मारुति उद्योग की स्थापना कब हुई थी? ये गुरुग्राम में उन्नीस सौ तिरासी में तिरासी में। उन्नीस सौ तिरासी में दोस्तों मारुति उद्योग की स्थापना हुई थी और मारुति की मारुति की प्रथम कार बिक्री 14 दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी को हुई थी। ये कहां पर है? गुरुग्राम में। नेक्स्ट है, झाड़ियों की सर्वाधिक संख्या वाला जिला दोस्तों, झाड़ियों की सर्वाधिक संख्या वाला जिला, तो राइट ऑप्शन आपका रहेगा डी, गुरुग्राम दोस्तों। कौन सा है? झाड़ियों की सर्वाधिक संख्या वाला जिला गुरुग्राम। और गुरुग्राम को दोस्तों क्या कहते हैं? मनोरंजन सिटी। क्या दोस्तों? गुरुग्राम को मनोरंजन सिटी के नाम से भी जाना जाता है। और कौन सी दोस्तों? Cyber city, call centre of Haryana, Medi city, electronic city के नाम से भी जाना जाता है गुरुग्राम को। और राज्य का प्रथम साइबर थाना दोस्तों, राज्य का प्रथम साइबर थाना कहां पर खोला है? गुरुग्राम में। कहां पर दोस्तों? गुरुग्राम में। और गुरुग्राम में बायोटेक टेक्नोलॉजी पार्क है, रतन आभूषण ज्वेलरी पार्क है, हाईटेक टेक्नोलॉजी पार्क है दोस्तों, हाईटेक टेक्नोलॉजी पार्क। और हरियाणा सरकार ने 22 दिसंबर 2015 को गुरुग्राम के समय के संसाधन से स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने का, विकसित करने की घोषणा की गई थी। ये क्वेश्चन दोस्तों पीछे एग्जाम में पूछा जा चुका, जो आपके ग्राम सचिव एग्जाम हुआ था उसमें पूछा जा चुका है। 22 दिसंबर 2015 को गुरुग्राम के समय के संसाधन से स्मार्ट सिटी विकसित करने के रूप में घोषणा की थी। गुरुग्राम के सोहना किला, ये भी गुरुग्राम में सोहना का किला। दमदमा झील है दोस्तों, हरियाणा की सबसे बड़ी झील, ये भी गुरुग्राम में स्थित है। शीतला माता देवी मंदिर दोस्तों, ये भी गुरुग्राम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोला बारूद का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है दोस्तों? गोला बारूद का सर्वाधिक उत्पादन कहां पर होता है? यमुनानगर में। राइट ऑप्शन ए, यमुनानगर में दोस्तों। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य बिजली बोर्ड की स्थापना कब हुई दोस्तों? हरियाणा राज्य बिजली बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो राइट ऑप्शन बी, तीन मई उन्नीस सौ सड़सठ को दोस्तों। कब? तीन मई उन्नीस सौ सड़सठ को हरियाणा राज्य बिजली बोर्ड की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है, आजाद हिंद फौज में हरियाणा के कितने शहीद सैनिक शहीद हुए थे दोस्तों? आजाद हिंद फौज में हरियाणा के कितने सैनिक शहीद हुए थे? तो राइट ऑप्शन सी, तीन सौ छियालीस दोस्तों। कितने? तीन सौ छियालीस। आजाद हिंद फौज में हरियाणा के सैनिक शहीद हुए थे तीन सौ छियालीस। नेक्स्ट है, डॉक्टर ग्रियर्सन ने हरियाणवी भाषा को क्या नाम दिया दोस्तों? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ये भी। डॉक्टर ग्रियर्सन ने पूछा यहाँ पर, डॉक्टर ग्रियर्सन ने हरियाणवी भाषा को क्या नाम दिया? तो राइट ऑप्शन हम करेगा बी, बांगरू। क्या दोस्तों? बांगरू। नेक्स्ट है, हरियाणा में परमाणु विश्वविद्यालय प्रस्तावित है दोस्तों। हरियाणा में परमाणु विश्वविद्यालय प्रस्तावित है, कहां पर बनेगा दोस्तों हरियाणा में परमाणु विश्वविद्यालय? तो राइट ऑप्शन सी, जसोर खेड़ी झज्जर में दोस्तों। ये जसोर खेड़ी झज्जर में बनेगा दोस्तों। हरियाणा में परमाणु विश्वविद्यालय प्रस्तावित है दोस्तों। नेक्स्ट है, राज्य में जनवरी 2021 तक स्टेट यूनिवर्सिटी की संख्या दोस्तों, राज्य में जनवरी 2021 तक स्टेट यूनिवर्सिटी की संख्या कितनी है? तो राइट ऑप्शन सी, दस है दोस्तों। कितनी है? दस। नेक्स्ट है, सवांग सॉरी सांग प्रारंभ करने से पहले बोली जाने वाली चार लाइनों की कविता। क्या दोस्तों? सांग प्रारंभ करने से पहले बोली जाने वाली चार लाइनों की कविता कहलाती है। तो क्या कहते हैं दोस्तों? राइट ऑप्शन बी, चंबोला। क्या दोस्तों? चंबोला कहते हैं। सांग प्रारंभ करने से पहले बोली जाने वाली चार लाइनों की कविता को चंबोला कहते हैं। और दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन हरियाणा जी के बिल्कुल ऐसे ही टॉप लेवल क्वेश्चन जानने के लिए हमारा एक और चैनल है एजुकेशन जोन, उस पर भी आप विजिट कर सकते हैं। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। पढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में सांग की शुरुआत हुई तो राज्य में सांग की शुरुआत कब हुई थी? तो राइट ऑप्शन सी, 1715 में। राज्य में सांग की शुरुआत 1715 में हुई थी और देश में 1730 में। यदि देश पूछ ले जाए तो देश में सांग की शुरुआत कब हुई थी? 1730 में। और राज्य में तो 1715 में। कब दोस्तों? 1715 में हुई थी राज्य में सांग की शुरुआत। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी एक बार लाइक जरूर कर लें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ले जय हिंद, जय भारत।